नमस्कार दोस्तों, Target High में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों एनएचएम के थ्रू एक और भर्ती विज्ञापन आ चुका है। इसमें दोस्तों पैरामेडिकल स्टाफ और नर्सिंग स्टाफ, साथ में मेडिकल फील्ड के अदर कई आ, पोस्ट के लिए भर्ती विज्ञापन पब्लिश किया गया है। तो कौन कौन सा पोस्ट रहेगा, आपसे क्वालिफिकेशन क्या मांगा जाएगा, नंबर ऑफ पोस्ट कितने हैं, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, कैसे आपको अप्लाई करना है, एज लिमिट क्या दिया जाएगा दोस्तों आपको, इसमें लास्ट डेट क्या रहेगा, सारी जानकारी हम वीडियो में कवर करने वाले हैं। आप वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, यदि आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ में दोस्तों इस नोटिफिकेशन के पीडीएफ के लिए आप हमारे Telegram channel को ज्वाइन कर लें। नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इजी तरीके से ज्वाइन हो सकते हैं। तो दोस्तों बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। भर्ती विज्ञापन दोस्तों राष्ट्रीय आरोग्य अभियान जिला हिंगोली महाराष्ट्र से दोस्तों ये भर्ती विज्ञापन पब्लिश किया गया है। इसमें केवल महाराष्ट्र के कैंडिडेट ही आवेदन कर पाएंगे। एनएचएम के थ्रू ये पब्लिश किया गया है, तो आपको संविदा बेसिस पे इसमें पोस्टिंग दिया जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इसमें पोस्ट कौन कौन सा है। तो इसमें मेडिकल फील्ड के कई पोस्ट शामिल किया गया है, जिसमें मेडिकल ऑफिसर के लिए है और एमडीएमएस वाले कैंडिडेट इसमें आवेदन करेंगे। हम दोस्तों इसमें पैरामेडिकल स्टाफ और नर्सिंग स्टाफ के पोस्ट की बात करेंगे। तो फर्स्ट में पैरामेडिकल स्टाफ के लिए बात कर लेते हैं। तो इसमें दोस्तों पहला जो पोस्ट रहेगा वो lab technician के लिए रहेगा। 19 नंबर पे आप देख सकते हैं lab technician का पोस्ट है। टोटल छः पोस्ट इसमें शामिल किया गया है, जिसमें दोस्तों बीएससी प्लस आपके पास डीएमएलटी कंप्लीट होना चाहिए और एमएसबीटीई में रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है। Maharashtra state board of technical education में दोस्तों आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। बीस हज़ार रुपये आपको फिक्स सैलरी दिया जाएगा। ट्वेंटी नंबर पे दोस्तों STAFF NURSE के लिए पोस्ट शामिल किया गया है, जिसमें ट्वेंटी सेवन पोस्ट शामिल है और जीएनएम और बीएससी नर्सिंग वाले कैंडिडेट आवेदन करेंगे। विद आपके पास नर्सिंग काउंसिल में रजिस्ट्रेशन होना भी ज़रूरी है। बीस हज़ार रुपये सैलरी दिया जाएगा। और दोस्तों बजट एंड फाइनेंस ऑफिसर के लिए टोटल एक पोस्ट रहेगा और इसमें आपसे बी कॉम या M com plus three year का एक्सपीरियंस आपके पास कंप्लीट होना चाहिए और टेली भी दोस्तों आपको आना ज़रूरी है। बीस हज़ार रुपये ही सैलरी दिया जाएगा। एम पी डब्ल्यू के लिए पोस्ट शामिल किया गया है। टोटल आठ पोस्ट है। ट्वेल्थ पास वाले कैंडिडेट आवेदन करेंगे जिनका साइंस स्ट्रीम के साथ कंप्लीट होगा। प्लस आपके पास पैरामेडिकल बेसिक ट्रेनिंग कोर्स आपका कंप्लीट होना चाहिए या फिर आपके पास सैनिटरी इंस्पेक्टर का कोर्स कंप्लीट है तो भी आप आवेदन कर पाएंगे। अठारह हज़ार रुपये आपको सैलरी इसमें दिया जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों इसमें डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए पोस्ट है, एक पोस्ट रहेगा। ग्रेजुएट इन कंप्यूटर एप्लीकेशन में आपका कंप्लीट होना चाहिए या फिर आपके पास बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन का आ, डिग्री या डिप्लोमा है या बीटेक आप कंप्लीट किए हैं तो भी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। प्लस दोस्तों आपके पास वन ईयर का एक्सपीरियंस होना भी ज़रूरी है। अठारह हज़ार रुपये सैलरी दिया जाएगा। अब दोस्तों इसमें बात कर लेते हैं आप।
C L M C technician के लिए, जिसमें BSc microbiology plus DMLT जिनका कंप्लीट होगा वो इसमें आवेदन कर पाएंगे। रजिस्ट्रेशन होना भी ज़रूरी है, अठारह हज़ार रुपये सैलरी दिया जाएगा। DIALYSIS TECHNICIAN के लिए भी दोस्तों पोस्ट है, एक ही पोस्ट है। डिप्लोमा इन DIALYSIS TECHNICIAN वाले कैंडिडेट आवेदन करेंगे, सत्रह हज़ार रुपये सैलरी आपको दिया जाएगा। आइडियोमेट्रिशियन के लिए पोस्ट है, इसमें दोस्तों जिनके पास डिप्लोमा या डिग्री होगा आइडियोमेट्री में वो इसमें आवेदन कर पाएंगे, सत्रह हज़ार रुपये ही सैलरी है। और अकाउंटेंट के लिए दोस्तों एक पोस्ट है, बी कॉम विथ टैली वाले कैंडिडेट दोस्तों इसमें आवेदन कर पाएंगे, सत्रह हज़ार रुपये सैलरी रहे। और दोस्तों ट्वेंटी नाइन नंबर पे DENTAL HYGIENE के लिए पोस्ट है, टोटल दो पोस्ट रहेगा। ट्वेल्थ पास आपका कंप्लीट होना चाहिए, plus diploma in dental hygiene का कोर्स जिनका कंप्लीट होगा वो आवेदन करेंगे। और दोस्तों रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आप महाराष्ट्र डेंटल काउंसिल में आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, सत्रह हज़ार रुपये फिक्स सैलरी है। थर्टी नंबर पे दोस्तों PHARMACIST के लिए पोस्ट शामिल किया गया है, जिसके पास डी फार्मा कंप्लीट होगा या बी फार्मा विथ रजिस्ट्रेशन और वन ईयर का एक्सपीरियंस होगा वो इसमें आवेदन कर पाएंगे। सत्रह हज़ार रुपये सैलरी आपको इसमें दिया जाएगा। और पीयर सपोर्टर के लिए भी इसमें पोस्ट शामिल किया गया है, ट्वेल्थ पास वाले कैंडिडेट आवेदन करेंगे। दस हज़ार रुपये फिक्स आपको इसमें सैलरी प्लस आपको इंसेंटिव भी इस पोस्ट में मिलने वाला है। तो दोस्तों थर्टी वन अलग अलग पोस्ट के लिए भर्ती विज्ञापन पब्लिश किया गया है, जो कि एनएचएम के थ्रू है, महाराष्ट्र से पब्लिश किया गया है और इसमें केवल महाराष्ट्र के कैंडिडेट ही आवेदन कर पाएंगे। अब बात कर लेते हैं इसमें आपको कैसे अप्लाई करना है, लास्ट डेट क्या रहेगा, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है। तो दोस्तों फर्स्ट में हम बात करेंगे इसमें आपको अप्लाई कैसे करना है। तो अप्लाई करने के लिए दोस्तों आपको इसमें बता दिया गया है, आपको दोस्तों इसमें ऑफलाइन के माध्यम से आवेदन करना होगा। इसके लिए आपको ये एप्लीकेशन फॉर्म दिया जा रहा है। एप्लीकेशन फॉर्म आप इसके ऑफिशियल Website या हमारे Telegram channel से डाउनलोड कर लीजिएगा। यदि ज्वाइन नहीं किए तो ज्वाइन ज़रूर कर लें, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मिल जाएगा। और दोस्तों इसमें आपको ऑफलाइन के माध्यम से आवेदन करना होगा, जिसके लिए आपको समय बताया गया है बारह आठ दो हज़ार चौबीस, बारह अगस्त से दोस्तों इसमें आवेदन होना स्टार्ट हो चुका है। सत्ताईस अगस्त इसका लास्ट डेट है। आपको ऑफलाइन के माध्यम से ये आवेदन करना होगा, ये आपको एड्रेस बता दिया गया है। और आपको दोस्तों आवेदन करने के लिए एप्लीकेशन फॉर्म भी पे करना होगा, ये कैटेगरी वाइज आपको बताया गया है। आपको दोस्तों डीडी के माध्यम से आवेदन जमा करना होगा। डीडी आपको district integrated health and family welfare society JP Hingoli के नाम से आपको ये डीडी बनवाना होगा। और ये आपको कैटेगरी वाइज बताया गया है, आप इसको रीड कर लीजिएगा कितना आपको इसमें एप्लीकेशन फ़ीस पे करना है। और लास्ट डेट इसमें आपको सत्ताईस अगस्त तक समय दिया जा रहा है आवेदन करने के लिए। आपको दोस्तों अपना एप्लीकेशन फॉर्म हिंगोली डिस्ट्रिक्ट में जमा करना होगा, ये आपको एड्रेस बता दिया गया है। इस एड्रेस पे आपको सत्ताईस अगस्त तक अपना आवेदन जमा करना होगा। सभी डॉक्यूमेंट दोस्तों अटैच करके अपने एप्लीकेशन फॉर्म के साथ वहाँ पे रिपोर्टिंग करना होगा। और ये आपको सिलेक्शन प्रोसेस का बता दिया गया, आपके क्वालिफिकेशन के बेस पे इसमें सिलेक्शन होगा। इसको दोस्तों आप रीड कर लीजिएगा। इसमें महाराष्ट्र लैंग्वेज पे ये।
नोटिफिकेशन पब्लिश किया गया है। तो जो भी कैंडिडेट लोकल हैं वो ज़रूर इसको रीड कर पाएंगे। और आप नोटिफिकेशन का पीडीएफ हमारे Telegram channel से डाउनलोड कर लीजिएगा। और इसमें दोस्तों केवल महाराष्ट्र के कैंडिडेट ही आवेदन कर पाएंगे। आपको संविदा बेसिस पे इसमें पोस्टिंग दिया जाएगा। भर्ती विज्ञापन एनएचएम के थ्रू पब्लिश किया गया है और 31 अलग अलग पोस्ट के लिए दोस्तों भर्ती विज्ञापन पब्लिश किया गया है। तो दोस्तों जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर। हम हर दिन ऐसी जानकारी शेयर करते रहते हैं। Thank you so much.